नमस्कार आप देखने निश्पक्ष नियूज और मैं हूँ आपके साथ शीतल राजपूत चुरुवात बिहार की इस खबर से करते हैं बिहार के छप्रा में जहरीली शराब पीने से मनने वालों का अंकड़ा 24 पहुच गया है विपक्ष की बीजेपी ने शराब कांड को लेकर विधान सभा में जम कर हंगामा किया तो नितीज कुमार आपाखो बैठे शराब बंदी को फेल बताने वाली बीजेपी को आईना दिखाने लगे मुखे मंत्री तू तडाक पर उतराए ये रिपोर्ट देखे शराब बंदी पर उठे सवाल नितीश कुमार हुबेला पीजेपी ने मौक का हिसाब मांगा सुश्यासन बाबू वो उठे आग बबुला क्या हो गया है च्छप्रा में जहरीली शराब के तांडव ने बिहार की सर्द सुबै को गम की तपीश में जुलसा दिया पॉप फटते ही साथ मौत की खबर से हड़कंप मच गया लेकिन रफता रफता मरने वालों का आंकड़ा बढ़ता ही रहा शाम धलने तक बीश से ज्यादा घरों के चिराग बुझ गए आंगन से अस्पताल तरह चीख चितकार मच गए चपड़ा के मसरक में बड़ा जहरीला सराब कांड़ हुआ है जिसमें कि अभी तक बीश से ज्यादा लोगों के मौत हो गई है जबकि कई लोग अभी भी जिन्दगी और मौत से जूज रहे हैं यह चपड़ा का मसरक थाना है मुख में रूड पर यही बजार है आपको दिखाएंगे कि यही वह बजार है जहां पर इस बजार से जूड़े करीब चार पाच पंचायत के लोग इस हाथ से किस घटना के सिकार हुए है और इन लोगों ने इसी चपड़ा बजार में मारके साम की खरिदारी करने आयते हैं और साम में लोटते वक इन्होंने सराब पीती और सराब पीने के बाद घड़ गए और रा पलक जपकते ही छपरा की चीख पुकार पटना पहुच गई विपक्षी बीजेपी विधायक हाथों में तख्तियां लेकर सुश्यासन बाबू पर सवाल दागने लगे नितेश सरकार की नाकामी के नारे लगाने लगे जो नशाबंदी है उसको लागू करने का जो तरीके हैं उसको और बेहतर करनी की जरुवत है और छपरा में और कई इसके पुर में भी कई जगए जरीली सराब की घटना हुई है इसे और बिलम रोके जाने की जरुवत है क्योंकि इसमें समाज का ऐसा तबका जो कहीं-कहीं गरीबी रेखा से नीचे है ये इसके सिकार हो रहे हैं अबू का सीना चलनी कर दिया और वो बीज़ेपी विधायकों को उने की जुबान में समझाने लगे तू तड़ाक पर उतरा है अगरी यंगमेन वाले नितीश के तेवर ने बीज़ेपी विधायकों का गुस्सा साथवे आस्मान पर पहुंचा दिया हंगामा इतना बढ़ा कि स्पीकर के लिए सदन चलाना मुहाल हो गया शोर के जोर ने सभापती को कार्यवाइस ठगित करने को मजबूर कर दिया बीज़ेपी के विधायक जो बाते सदन में कहना सके बाहर आने पर वो रोके ना रुके मीडिया का माइक देखते ही निकेश कुमार को कोसने लगी सुष्यासन पर सवाल के साथ ही शराप बंदी के फेल होने का सबू देने लगे ये दुरभागपुन है लोग तंत्र का हत्या है मुख मंत्री जी संबिधान की धज्जी उड़ा रहे हैं और पूरी तरह से ये अपने हंकार स्वार्थ में और अपनी कुर्शी के लिए इतना घबरा चुके हैं कि मरजादा को तार तार कर रहे हैं ये सरकार अब बिल्कुल विफल हो चुकी है सरकार को इस्तिफा देना चाहिए सरकार जो कानून बना रहा है कि जिनके जमीन में जिनके घर में दारू मिलता उनको स्वामी को भी पकरा जाए मैं तो असपस चब्दों में कहा है कि बिहार के मुख्या नितिश कुमार जी का नीर्म vào रिए वाइब आज किस तरह मुख्मंद्री जी का विहाइब नहीं देखा देखर की लोग हत्परब थे कि इस तरह अकेले क्यूば चिला है सारे कक्ष के भी साथ सबस्तों एक है इसे यह स्पस्ट है कि सरकार के संदक्षन में बिहार में सराब बिक रही है सासन परसासन के लोग सराब बिचबाते हैं और संदक्षन देते हैं गरीब मर रहे हैं पासी समाज के लोग मर रहे हैं पासवान समाज के लोग मर रहे हैं और सराब में सरकार का संदक्षन है बिहार में सराब बंदी धोखा है शराब बंदी में जब आशक्ता पड़ी हम लोग ने संचोधन किया है जब कानून बनता है तो अंग्रेजियों ने भी कानून इजाद किया IPC, CRPC उसके बावजूद भी कानून तोड़ने वाले लोग है और अन्य राजों में जहाँ शराब बंदी नहीं है वहाँ भी घटन जैसे तमिलनाट, करनाटक, उतर प्रदेश, पंजाब और बिहार में भी शराब बंदी कानून आने के पूर में भी जहरेली शराब से मौते हुई है तो निशित रूप से जो भी इसके लिए दोशी है उस पर हम लोग कारवाई करेंगे और सक्ट से सक्ट कारवाई करेंग चपरा में जहरेली शराब से हुई मौतों के लिए सीधे तोर पर निटिश कुमार को कसूरवार ठैराने लगे विधान सबा में निटिश कुमार के गुस्से को भी उनकी हताशा का सबूर बताने लगे सराब से हर दिन मौत हो रहा है ये निटिश कुमार जी को समझ में नहीं आ रहा है निटिश कुमार जी अपने जिद पे अरे हैं और सराब आज है भगवान की तरह हो गया कि भगवान दिखते नहीं हर जगा मौजूद होते एक व्यक्ति ने कहा और सराब हर जगा तो मैं यही कह रहा हूं कि नितीश कुमार जी शराब के कारण बिहार में केवल मौत ही नहीं हुई है अपराध बर रहा है जिस परकार से बिहार के अंदर आए दिन और सराब बंदी का खुले आम माहूल मतलब बंदी के नाम पर खुले आम लुट हो रही है और महां हत्या की राज्जिती हो रही है कितने लोग मारे गए सेक्ड़ों लोग सराब बंदी के बाद से मारे गए हैं सराब कांड में मुखमंति जी का स्रवर्ण सक्थी कमजोर हो गया है बीजेपी के कारण वो बने थे और आज वह बीजेपी को कह रहे हैं कि वह स्राप बीजेपी के लोग बिचवार हैं प्याहर के अंदर शराबंदी पूरी तरसर फेल कर गई है और नितीज जी ने निरने लिए हम लोग ने साथ दिया आज भी हम शराबंदी के पक्ष में हैं तिक अगर 45,000 लोग प्रती मां गिरफतार किये जाएं दस हजार लिटर शराब प्रती दिन अगर जबत की जा रही है और कौन लोग गिरफतार किये जा रहे हैं इसमें VIP केबल 795 हैं बाकि सारे के सारे दिली ता दिवासे गरिब लोग हैं तो कैसी शराबंदी है अब तो जनता दिली के विधायक जो है वो उगली उठा रहे हैं तो दिया के सामने आएं डिपटी सीम ने बीजेपी को पुराने दिनों की याद दिला दी ये सवाल दागा कि जब 15 सालों तक बीजेपी सक्ता में थी तब कितने लोग जहरीली शराब की भेट चड़े आखिर तक किसने उनकी जुबान पर ताला जड़ रखा था आज इनको याद आ रहा है कि जहरीली शराब से लोग मर रहे हैं लेकिर आज शराब बंदी थी चाहिए शराब बंदी होते हुए या उससे पहले जब शराब बंदी नहीं भी थी तो भी जहरीली शराब से लोग मारे जाते थे कहा जा रहा है कि मश्रग और इस वापन इलाके में देसी शराब की बड़ी खेप पहुची थी जिसे 50 से ज़ादा लोगों ने पिया था सबी ने 20-20 रुपे में देसी शराब के पाउच खरीदे थे कोई नहीं जानता था कि वो 20 रुपे में अपनी मौट खरीद रहा है दिल्ली से रमन कुमार, रिशिगेश कुमार और छप्रा से अमिताब ओजा के साथ सौरप कुमार पटना निउस 24